आगंतुक ज्वर लक्षण। तो सूत जी महाराज कहते हैं, ऋषियों, अभिघात, अभिसंग, साप तथा अविचार कर्म से आने वाले चार प्रकार के ज्वर को आगंतुक ज्वर माना गया है। यह आदि के कारण शरीर में जब पसीना छूटता है तो उसको अभिघात ज्वर कहा जाता है। अधिक परिश्रम करने से शरीर में वायु प्रह प्रायः रक्त को प्रदूषित करता हुआ पीड़ा, शोक तथा शरीर के सामान्य वर्णों को परिवर्तित करने वाले पीड़ायुक्त ज्वर को उत्पन्न कर देता है। ग्रह प्रभाव, औषधि प्रयोग, विषपान तथा क्रोध, भय, शोक एवं कामजन्य भी सन्निपात ज्वर होता है। ग्रहावेश से जो ज्वर उत्पन्न होता है उसमें रोगी अकस्मात हंसने और रोने लगता है। औषधि और गंध विशेष के प्रयोग से आए हुए सन्निपात ज्वर में मूर्छा, सिर पीड़ा, वमन, कंप तथा क्षय का प्रभाव रोगी पर रहता है। विषपान से मूर्छा, अतिसार, पीलापन, दाह और मस्तिष्क भ्रांति के लक्षण रोगी में स्पष्ट होने लगते हैं। क्रोधजन्य सन्निपात में शरीर कांपने लगता है, मस्तिष्क में पीड़ा होने लगती है। भय तथा शोक से उत्पन्न हुए ज्वर में रोगी प्रलाप करता है। कामजन्य ज्वर में भ्रम, अरुचि, दाह, लज्जा, निद्रा, बुद्धि तथा धैर्य का ह्रास हो जाता है। सन्निपातिक ग्रहावेशादि के कारण उत्पन्न हुए ज्वर और आगंतुक रूप आदि रूपजन्य ज्वर में वायु का प्रकोप ही प्रभावी रहता है। कोपजन्य ज्वर के कारण रोगी में पित्त प्रकोपित हो उठता है। साफ तथा अविचार कर्म के कारण जो ये दो सन्निपात ज्वर प्राणी में आते हैं, ये दोनों अत्यंत भयंकर होते हैं। इन दोनों ज्वरों को सहन करना रोगी के लिए अतिशय कठिन है। अविचारजन्य ज्वर तांत्रिकों के द्वारा प्रयुक्त मंत्रों से शरीर में आता है। इसमें मंत्र प्रभाव के कारण उत्पन्न किए गए असह्य कष्टों से प्राणी संतप्त होता रहता है। इसी अविचार मंत्र के द्वारा इसकी पूर्व स्थायी की जानकारी करनी चाहिए। तत्पश्चात शरीर पर विचार करना अपेक्षित है। इसके बाद रोगी में उठे हुए संताप से विस्फोट तथा दिग्भ्रमदिक दाह, मूर्छा, चेतना आदि से ज्वर का परीक्षण करना उचित होता है।
अन्यथा उस रोगी में सर्वप्रथम प्रदाह और मूर्छा का प्रकोप होता है। इसके बाद ज्वर प्रतिदिन बढ़ता रहता है। इस प्रकार संक्षेप में आठ प्रकार का ज्वर देखा गया है, किंतु वह विभिन्न प्रकार का होता है, यथा शारीरिक, मानसिक, सौम्य, तीक्ष्ण, अंतर्बाह्य, प्राकृत, वैकृत, साध्य, असाध्य, सामज्वर और निरामज्वर इसके विविध रूप हैं। ज्वर होने पर प्रथम शरीर में शारीरिक, मन में मानसिक ज्वर आने पर पहले मन में, अनंतर शरीर में ताप होता है। प्राकृतिक वायु के बाह्य प्रभाव से नाक, कान तथा मुंह आदि के द्वारा जो वायु ग्रहण की जाती है उसके कारण कफ मिश्रित होता है तथा शरीर में शीत बढ़ता जाता है। पित्त मिश्रित शरीर होने पर शरीर में दाह होता है। कफ तथा पित्त दोनों की मिश्रित अवस्था में शीत और दाह का मिश्रित प्रभाव पड़ता है, इसलिए वात कफ ज्वर सौम्य तथा वात पित्त ज्वर तीक्ष्ण होता है। अंतराश्रय ज्वर में अंतर्विकार अधिक होते हैं तथा तीव्र दाह और मल मूत्र आदि का विबंध होता है। बहिराश्रय ज्वर में केवल बाहरी ताप होता है, इसमें तीव्र दाह और मल आदि की विबंधता नहीं होती, इसलिए बहिराश्रय ज्वर सुख साध्य और अंतराश्रय ज्वर दुख साध्य होता है। वर्षा ऋतु, शरद तथा बसंत ऋतुओं में वात, पित्त और कफ के प्रभाव से जो ज्वर उत्पन्न होता है उसे प्राकृतिक ज्वर कहा जाता है। वह साध्य है। इस वैकृत ज्वर का जो विपरीत रूप है वह दुस्साध्य माना गया है। प्राकृतिक ज्वर प्रायः वायु दोषों के कारण होता है, यह भी दुस्साध्य है। वायु वर्षा काल में दोष युक्त हो जाती है। इसके प्रभाव के कारण पित्त एवं कफ से समन्वित ज्वर प्राणियों में होता है। शरद काल में पित्त दोष जन्य ज्वर की उत्पत्ति होती है। इस काल में पित्त दोष का अनुगमन कफ करता रहता है, इसलिए इस काल में ज्वर में पित्त एवं कफ दोनों मिलकर रोगी को कष्ट देते हैं। इस प्राकृतिक ज्वर से मुक्ति प्राप्त करने के लिए भोजन न करने से रोगी को किसी अन्य रोग का भय नहीं रहता। वसंत काल में कफ कुपित होकर ज्वर उत्पन्न करता है। इसके पीछे ही वात एवं पित्त के दोष भी लगे रहते हैं। इस ज्वर में उपवास से हानि हो सकती है। यदि रोगी बलवान हो और ज्वर अल्प दोष से उत्पन्न हुआ हो तथा कासादि दोष उपद्रवों से रहित हो तो सुख साध्य होता है। जैसे रोगी को जैसा ज्वर असाध्य होता है वही पहले बताया गया है। इसका उपद्रव हो जाने पर रोगी में चिड़चिड़ापन, मंदाग्नि, बहुमूत्रता, अरुचि, अजीर्ण तथा भूख न लगने के लक्षण उभर आते हैं। यही सामज्वर है। तेज ज्वर होने पर अधिक प्यास, प्रलाप, श्वास तथा चक्कर आता है। नाक, कान, मुंह तथा गुदा भाग से मल निकलने की गति तेज होती है।
उत्क्लेश होता है, जिससे रोगी को कष्ट होता है। यह पच्यमान ज्वर का लक्षण है। सामज ज्वर से विपरीत लक्षण होने पर सात दिन का लंघन करना चाहिए, क्योंकि आठवें दिन ज्वर निराम हो जाता है। मल, काल तथा बलाबल के कारण ज्वर पांच प्रकार का कहा गया है। निरंतर विद्यमान रहने वाला सतत बाही ज्वर, दूसरे दिन तक रहने वाला, तीसरे दिन, चौथे दिन, चार दिन तक रहने वाला, विशेषतः ये ज्वर सन्निपात से ही होते हैं। इस ज्वर में धातु, मूत्र और विष्ठा को शरीर के से बाहर निकालने वाले मार्ग मल व्यापी हो जाते हैं। इस समय वे सभी दूषित होकर एक समान ही संपूर्ण शरीर को संतप्त करते हैं तथा दूष्य पदार्थों को देश, ऋतु और प्रकृति द्वारा बढ़कर और बलवान, भारी तथा स्तब्ध होकर रसाद के आश्रित हो जाते हैं तथा प्रतिद्वंदिता से रहित होकर वातादि दोष दुस्सह संतत ज्वर को उत्पन्न करते हैं। अनल धर्म ज्वर की गर्मी कभी मल और कभी धातुओं का शीघ्र ही क्षय कर देते हैं। मल और धातुओं के क्षय के कारण से रसादि सप्त धातु, मल, मूत्र और तीनों दोष, इन बारह पदार्थों को ज्वर की ऊष्मा सर्वाकार निःशेष करके कफ की अधिकता से उत्पन्न हुआ यह संतत ज्वर सात, दस या बारह दिनों में यह रोगी को छोड़ देता है या मार डालता है। यह अग्निवेश का मत है। इस विषय में हारित का यह मत है कि रोगी की निरोगता तथा मृत्यु के लिए चौदह, अठारह तथा बाईस दिन तक त्रिदोष की मर्यादा होती है। धातुजन्य शुद्धता अथवा अशुद्धता के कारण यह संतत ज्वर प्राणी के शरीर में अधिक समय तक भी अवस्थित रह सकता है। दुर्बल तथा दुर्व्याधि मुक्त रोगी मिथ्या आहार से शरीर में प्रविष्ट अल्प दोष भी अन्य दूसरे दोषों से शक्ति ग्रहण कर महाबलवान हो जाते हैं। जिस उपचार या पथ्य के कारण ज्वर बढ़ता है और घटता है उसे प्रत्यनीक कहते हैं। यह ज्वर विक्षेप, क्षय तथा वृद्धि से युक्त रहता है। उपर्युक्त मिथ्या आहार का सेवन करने वाले मनुष्य के देह में वातादि दोषों में से कोई सा बलवान दोष अपने प्रकोप काल में संतत आदि ज्वर उत्पन्न करता है, परंतु यह भी संभव है जब उसे अपने पक्ष के किसी रसादि दूसरे पदार्थ से सहायता मिले, सहायता न मिलने पर वह बलहीन होकर क्षीण हो जाता है। क्षीण हो रहे दोष से युक्त ज्वर सूक्ष्म होता है, जो शरीर के अंदर विद्यमान रसादिक सप्त धातुओं में ही लीन रहता है। रस आदि सूक्ष्म भाव से विद्यमान रहने के कारण वह ज्वर शरीर में कृशता, विवर्णता और जड़ता आदि को उत्पन्न कर देता है।
रसवाही स्रोतों के मुख खुले होने के कारण ज्वर को उत्पन्न करने वाले दोष उन स्रोतों में प्रविष्ट होकर संपूर्ण शरीर में व्याप्त हो जाते हैं। इस कारण संतत ज्वर निरंतर रहता है और उक्त हेतु के विपरीत होने पर संपूर्ण स्रोत दूरवर्ती सूक्ष्म मुख वाले होते हैं। इसलिए ज्वर को उत्पन्न करने वाले दोष विलंब में प्रविष्ट होते हैं, अर्थात संपूर्ण देह में फैलने नहीं पाते। इसलिए विच्छिन्न काल में सततादि ज्वर को उत्पन्न करते हैं। अतः सततादि ज्वर संतत ज्वर से विपरीत होता है। इस प्रकार इन कफादि दोषों का ज्वर का लक्षण बताया गया है। पुनः सूत जी महाराज ज्वर का लक्षण बताते हुए कहते हैं कि विषम संज्ञक ज्वर का प्रारंभ क्रिया और काल विषम होता है तथा यह ज्वर दीर्घ कालानुबंधी होता है। प्रायः रक्ताश्रित दोष सतत ज्वर को उत्पन्न करता है। यह ज्वर अहोरात्र में दो बार होता है, अर्थात दिन में एक बार, रात में एक बार, अथवा कभी दिन में दो बार, रात में दो बार। जब दोष मांसवाही नाड़ी में आश्रित होकर अन्येद्यु नामक विषम ज्वर को उत्पन्न करता है, तब यह दिन रात में एक बार होता है। उसी ज्वर के प्रभाव में जब मांसवाही एवं मेदावाही नाड़ियां भी प्रकोपित दोष के संसर्ग में आ जाती हैं, वह लक्षण तृतीय ज्वर के अंतर्गत माना गया है। तृतीय ज्वर तीन प्रकार का होता है: वात पित्ताधिक्य, कफ पित्ताधिक्य और वात पित्त कफाधिक्य। प्रथम दिन पित्त और वायु के प्रकोपित होने से ज्वर मस्तक का ग्राही होता है। दूसरे दिन कफ तथा पित्त के प्रकोप से वह रीढ़ की हड्डी में प्रविष्ट हो जाता है और तीसरे दिन वायु एवं कफ से दूषित होने से वह ज्वर संपूर्ण पीठ पर अधिकार कर लेता है। अर्थात पित्त और वायु के प्रकोपित होने से ज्वर प्रभाव के कारण पहले दिन रोगी का मस्तक जलने लगता है, उसमें पीड़ा होती है। दूसरे दिन कफ तथा पित्त के प्रकोपित होने से रीढ़ की हड्डी में दर्द होता है। तीसरे दिन वायु एवं कफ के दोषजन्य प्रभाव के बढ़ने से रोगी को ताप हो जाता है, किंतु उसकी समस्त पीठ में पीड़ा होती है। वह ज्वर एक एक दिन का अंतराल छोड़कर शरीर के तीनों भागों को प्रभावित करता है, इसलिए उसको एकाहांतर नाम से स्वीकार किया गया है। वात पित्त और कफजन्य दोष के कारण शरीर के अंदर अधिक बनने वाले मल के द्वारा ज्वर जब मेदा, मज्जा, हड्डी तथा अन्य स्थिति में पहुंच जाता है, तब उसको चतुर्थक ज्वर कहा जाता है।
वायव्याधिक्य के से सिर में वेदना होती है, कफाधिक्य से जंघा में प्रारंभ होता है। उक्त सिर एवं जंघा में वेदना होकर ही ज्वर बढ़ता है। तदनंतर वह अस्थि एवं मज्जा से अवस्थित होकर इसी कारण उसको चतुर्थक ज्वर भी कहा गया है। यह ज्वर अपने संताप काल में एक दिन का अंतराल करके रोगी पर तीन दिन तक तीन प्रकार से आक्रमण करता है। यह अस्थि और मज्जा इन दो धातुओं में आश्रित होने के कारण लगातार तीन दिन तक रहकर बीच में एक दिन छोड़कर आता है। इसी तरह जिस जिस समय रजोगुण एवं तमोगुण के कारण मानस दोष और मानस कार्य का बलाबल होता है, उसी उसी समय में यह सतताधिक ज्वर उत्पन्न होकर चढ़ता उतरता रहता है। उस प्रत्येक काल में रोगी के कर्म का प्रभाव दिखाई देता है। सन्निपात के द्वारा संभूत कारण से गंभीर धातुओं में समाहित दोष की प्रबलता होने पर यह चतुर्थक ज्वर अत्यंत कठिन चिकित्सा की अपेक्षा करने लगता है, अर्थात ज्वर का शमन चिकित्सक के लिए दुस्साध्य हो जाता है। दूरतम देश काल और अवस्था के अनुसार सूक्ष्माति सूक्ष्म रूप में ज्वर का शरीर में जो संक्रमण होता है, रक्तादिक मार्गों में जो दोष बहुत समय पहले धीरे धीरे अल्प मात्रा में प्रभावी होता है, वह संपूर्ण शरीर में व्याप्त नहीं होता और उसी दोष के कारण वह ज्वर प्राणी में संतप्तादि के कष्टों को उत्पन्न करता है। अतः प्राणी को प्रयत्न पूर्वक यथोपचार से उस ज्वर का विनाश कर देना चाहिए। विषम गति से प्रारंभ होने वाला ज्वर विषम कहा जाता है। वह विषम ज्वर मध्य रात्रि काल तक अपने पूर्ण वेग में रहता है। उसके बाद उसकी गति और शक्ति दोनों मंद हो जाती हैं। उसी काल के अनुसार वह शरीर के रसादि पर अपने दोष का प्रभाव डालता है और धीरे-धीरे निष्प्रभावी होता है। ऐसा प्रकोपित दोष प्राणी को अधिकतम समय तक अस्वस्थ रखता है। जैसे भूमि में जल से सिंचित बीज अंकुरण के लिए समय की प्रतीक्षा नहीं करता, वैसे ही दोष का बीज रूप स्वयं को शरीर में प्रविष्ट प्रकट करने के लिए समय की प्रतीक्षा नहीं करता। जिस प्रकार विष वेग पूर्वक शरीर के आशामय में जाकर बलवान होकर क्रुद्ध हो उठता है, उसी प्रकार शरीर में स्थित दोष भी यथा समय शक्ति संपन्न होकर स्वास्थ्य पर क्रोध करता है। उसी प्रकार सततादि ज्वर भी शरीर में विषम भाव को प्राप्त कर लेता है। अधिक कष्ट का होना, शरीर का भारी लगना, दीनता, अंग भंग, जमाई, अरुचि, वमन और श्वास का फूलना आदि ये दोष सभी रसगत ज्वर होते हैं। जब ज्वर रक्तगत संसृत हो जाता है तो उस अवस्था में रोगी को रक्त का वमन, प्यास, रुक्षता, उष्णता, शरीर पर छोटी-छोटी पीड़ाओं का निकलना, दाह, लालिमा, भ्रम, मंद तथा प्रलाप का उपद्रव, ये सब दोष उसके अंदर होते हैं। मांस और मेधा ज्वर के संसृत होने पर तृणा, ग्लानि, कांति मंदता, अंतर्दाह, भ्रम, अंधकार दर्शन, दुर्गंध, गात्र विक्षेप का दोष उत्पन्न हो जाता है। ज्वर के अस्थिगत होने पर पसीना अधिक आता है। वमन, दुर्गंध की प्रतीति, चिड़चिड़ापन, प्रलाप, ग्लानि तथा अरुचि एवं हड्डियों में तोड़ने जैसी पीड़ा होती है। ज्वर के मज्जागत हो जाने पर उक्त दोष तो होते ही हैं। उसके अतिरिक्त श्वास, अंग विक्षेप, अस्पष्ट ध्वनि, बाह्य शीतलता और हिचकिची के दोष की प्रवृत्ति बढ़ जाती है। शुक्र में दोष के संसृत होने पर रोगों की बढ़ोतरी होती है, अंधकार दिखाई देता है, शरीर के मर्मों में छेदने जैसी पीड़ा होती है। जननेंद्र के स्तब्ध होने पर निरंतर उससे वीर्य बहता रहता है। प्रायः ऐसी अवस्था में शुक्रगत हो जाने पर रोगी की मृत्यु हो जाती है। मंद ज्वर होने पर संपूर्ण शरीर कफ द्वारा भारीपन के दोष से संलिप्त रहता है। रोगी प्रलाप करता है, उसको शीतलता की अनुभूति होती है तथा उसके सभी अंग शिथिल हो जाते हैं। जब शरीर में नित्य ही मंद ज्वर होता है तो शरीर में सूखापन रहता है। रोगी शीतलता का अनुभव करता है और शरीर में दुर्बलता आ जाती है तथा श्लेष्मा की अधिकता हो जाती है। जिस ज्वर में शरीर हल्दी के वर्ण का हो जाता है उसे और पेशाब भी पीली हो जाती है, उसको हरिद्रक ज्वर कहा जाता है। यह पीलिया जिसको कहते हैं, यह यम के समान मारने वाला होता है। जिसके शरीर में कफ और वात समान रूप से रहते हैं तथा पित्त की कमी होती है, उसमें यह ज्वर दिन में मंद वेग से एवं रात्रि में तेज वेग से होता है। व्यायाम के कारण दिवाकरण के शक्ति संचार न करने से जब रोगी का शरीर शुष्क हो जाता है तो वात की अधिकता के कारण रोगी के शरीर में सदा रात में ज्वर रहता है, उसे पौर्वरात्रिक ज्वर कहा जाता है। इस ज्वर में श्लेष्मा पित्त के नीचे आमाशय में स्थित रहने वाला आत्मस्थ होकर रोगी का आधा शरीर शीतल और आधा उष्ण होता है। ज्वर के समय रोगी के शरीर में जब पित्त परिव्याप्त रहता है तथा श्लेष्मा अंत में स्थित रहता है, इसलिए उसका शरीर उष्ण और हाथ पैर ठंडे रहते हैं। रक्त और रक्त में आश्रित तथा मांस एवं मेधा में स्थित ज्वर साध्य है। हड्डी और मज्जा में स्थित ज्वर कष्ट साध्य है। ज्वर जिस जिस अंग में रहता है उसे कांतिहीन कर देता है। इस ज्वर में रोगी संज्ञाहीन, ज्वर के वेग से आर्त और क्रोध युक्त रहता है। रोगी सदा दोष समन्वित उष्ण मल का वेग पूर्वक त्याग करता है।
जो मधुर
इस प्रकार सूत जी महाराज नैमिषारण्य में ऋषियों से कहते हैं, ऋषियों, ज्वर के शांत होने पर शरीर हल्का हो जाता है, थकान, मोह और संताप दूर हो जाता है, मुख में छाले पड़ आ जाते हैं, इंद्रियों में निर्बलता आ जाती है, पीड़ा नहीं रहती, शरीर में उचित पसीना छूटता है, भूख प्यास भी समय पर लगने लगती है, मन इंद्रियां स्वस्थ तथा प्रसन्न हो जाती हैं, अन्न ग्रहण की इच्छा होने लगती है, अर्थात उस मरीज को समय पर भूख प्यास इत्यादि लगने लगते हैं, उसकी पाचन क्रिया भी शुद्ध हो जाती है तथा सिर से खुजलाहट होती है। जब सिर में धीरे-धीरे हल्की-हल्की सी खुजली का एहसास हो तो समझो कि इस ज्वर का निदान हो गया है, ज्वर मिट चुका है अथवा मिटने वाला है। इस ज्वर से उस व्यक्ति को राह मिल गई, राहत मिल गई, मुक्ति मिल गई। इस प्रकार सूत जी महाराज नैमिषारण्य में आयुर्वेद शास्त्र के अनुसार कहे गए धन्वंतरी जी के द्वारा ज्वरों का वर्णन करते हैं। एक सौ अड़तालीसवां अध्याय रक्त पित्त निदान। धन्वंतरी जी ने कहा, हे सुश्रुत, अब इसके बाद मैं रक्त पित्त के निदान का विधिवत वर्णन करता हूँ। अत्यंत उष्ण, तिक्त, कटु, अम्ल, नमक आदि जो पेट में विशेष प्रकार का दाह उत्पन्न करने वाले पदार्थ हैं और कोदो, उद्दालक आदि गरिष्ठ अन्न से बने भोजन हैं तथा अन्य पित्तवर्धक शाक पात हैं, उन सभी का अधिक सेवन करने से शरीर में पूर्व से स्थित पित्तात्मक द्रव कुपित हो उठता है और परस्पर में मिलकर वह रक्त पर दूषित प्रभाव डालता है, जिससे शरीर का रक्त दूषित हो जाता है। इन्हीं भोज्य एवं पेय पदार्थों के प्रभाव से पित्त और रक्त एक सा रूप धारण करके संपूर्ण शरीर पर अधिकार कर लेता है। संसर्ग दोष के कारण विकृत हुए रक्त पित्त, गंध, वर्ण तथा दोष प्रकृति में एक अनुरूपता होने पर भी उसको रक्त नाम से ही जाना जाता है। वह दूषित रक्त प्लीहा तथा यकृत भाग वाले कोष्ठ से उत्पन्न होता है, इस कारण उसका नाम रक्त पित्त है। रक्त पित्त का दोष निम्नलिखित उपद्रवों से जाना जाना है। मस्तिष्क में भारीपन, अरुचि, शीतल पदार्थ के सेवन की इच्छा, कंठ से धूम निकलने का आभास तथा अम्लता युक्त डकारों का आना, वमन, वमन में दुर्गंध, खांसी, श्वास, भ्रम, थकान, लोहा, रक्त तथा मछली की सी गंध, स्वर में क्षीणता, नयनादि अंगों में लाली, हल्दी की तरह पीलापन अथवा हरापन होना, नीले, लाल और पीले रंग से रंग में भेद का न मालूम होना और स्वप्न में भी लाल रंग दिखाई देना, ये लक्षण रक्त पित्त रोग होने वाले में पाए जाते हैं। रक्त पित्त तीन प्रकार का होता है, ऊर्ध्वगामी, अधोगामी और उभयगामी। इसमें ऊर्ध्वगामी रक्त पित्त दोनों नाक के छिद्रों से तथा आंखों, कानों और मुख इन सात द्वारों से निकलता है। अधोगामी कुपित रक्त मूत्रेंद्रिय, योनि और गुदा से निकलता है और उभयगामी रक्त पित्त समस्त रोमकूपों एवं पूर्वोक्त दसों द्वारों से निकलता है। ऊर्ध्वगामी साध्य रक्त पित्त कफ की अधिकता से निकलता है, इसलिए उसका साधन विरोचन है। पित्त शांति की बहुत सी औषधियां हैं, उनमें सबसे प्रधान विरोचन है तथा रक्त पित्त का अनुबंधी कफ होता है और कफ की औषधि भी विरोचन ही है। फांट आदि कषाय मधुर रसयुक्त होने पर भी रोगनाशक होने के कारण वात आदि के दोष से रहित कफ वाले रोगी के लिए हितकारी होते हैं। ऐसी स्थिति में कटु, तिक्त और कषाय द्रव्य तो स्वभाव से ही कफ का नाश करने वाला है, ये अत्यंत लाभप्रद होते हैं। अधोगामी रक्त पित्त वात से उत्पन्न होने के कारण याप्य होता है, इसकी चिकित्सा वमन है। पित्त की चिकित्सा अल्प होने के कारण वमन से श्रेष्ठ औषधि नहीं है। रक्त पित्त का अनुबंधी वात है, इसलिए वमन वात का शमन नहीं करता, इसलिए रक्त पित्त दोष में मधुर कषाय ही हितकारी होता है। शरीर में कफ तथा वायु के संतुष्ट होने पर रक्त पित्त जनित उभयगामी रक्त पित्त असाध्य हो जाता है। प्रतिलोम होने और औषधि से असाध्य होने के कारण यह रोग असह्य होता है। प्रतिलोम होने के कारण इस दोष का कोई प्रतिकार नहीं है। रक्त पित्त रोग में शोध प्रतिलोम उपाय ही बतलाया जाता है। रोग का इसी तरह से संशोधन और उपशमन संभव है। वात, पित्त तथा कफ आदि दोषों के एक दोष से दूसरे दोष में संदृष्ट हो जाने पर सब प्रकार से शमन औषधि ही हितकारी होती है। इस रोग से रक्षा करने में सिरावेध परीक्षण विधि ही दिखाई देता है। वस्तुतः ऐसे दोष में होने वाले उपद्रव विकार को लक्ष्य करके ही शरीर पर प्रभावी होते हैं। अतः रोगी के शरीर में दृष्टिगत उपद्रवों से अन्य विकार न उत्पन्न हो, उसके पूर्व ही उसका शमन तथा परीक्षण करा लेना चाहिए। एक सौ उनपचासवां अध्याय कांस निदान।
धन्वंतरि जी महाराज कहते हैं कि खांसी रोग यथाशीघ्र प्राणी पर अपना प्रभाव दिखाता है, इसलिए उसी रोग को अब कह रहा हूँ। खांसी वातजन्य, पित्तज, कफज, क्षतज तथा धातु क्षय होने से पांच प्रकार की मानी गई है। यदि इस पांचों के विनाश की उपेक्षा कर दी जाती है तो ये क्षय को उत्पन्न कर देते हैं। यह उत्तरोत्तर बलवान हो जाती हैं। इसका भावी रूप इस प्रकार होता है कि कास रोग होने पर काष्ठ में खुजलाहट और अरुचि होती है। कान, मुख तथा कंठ में शुष्कता आ जाती है। शरीर में वायु प्रवाह अधोगामी होता है। इस रोग में ऊर्ध्वगामी होकर भक्षस्थल में जा पहुंचता है। वह अभिघात करते हुए वायु कंठ में रोगी की सृष्टि करता है। मस्तक तथा रक्तवाही आदि शरीर के तेरहों स्रोतों में जाता है। तदनंतर सभी अंग प्रत्यंगों में प्रविष्ट होकर आपेक्ष एवं उनको कष्ट पहुंचाता है। इसका प्रकोप होते ही नेत्रों में उत्क्षेप करता हुआ और पीठ तथा हृदय एवं पार्श्वों में पीड़ा उत्पन्न करता हुआ मुख से निकलता है। बोलने में भी रोगी को कष्ट होता है। फूटे हुए कांसे की ध्वनि के समान मुख से वाणी निकलती है। हृदय के पार्श्व भाग तथा शिरोभाग में पीड़ा उठती है। मोह और क्षोभ होता है एवं स्वरभंग हो जाता है। यह रोगी को अत्यंत तेज पीड़ा के साथ सुखी खांसी खांसने के लिए विवश कर देता है। रोगी को रोमांच हो जाता है। खांसने पर बड़े ही कठिनता से अंदर से सूखा हुआ कफ बाहर निकलता है, जिससे खांसी कुछ कम हो जाती है। पित्तजन्य कांस होने से नेत्र पीले पड़ जाते हैं, मुख में तीतापन रहता है, ज्वर और भ्रम होता है। रोगी पित्त तथा रक्त संसृत वपन करता है, इसे प्यास लगती है। कंठ से निकलने वाली ध्वनि टूटी रहती है, उसको सब ओर धुआं ही धुआं दिखाई देता है और धुमायित एवं खट्टी डकार आती है तथा उसमें एक प्रकार का मद छाया रहता है। जब रोगी को खांसी का वेग आता है तो उसे खांसी के बीच आंखों के सामने चमकता हुआ छोटा-छोटा प्रकाश पुंज दिखाई देता है। कफजन्य कास रोग होने पर भक्षस्थल में सामान्य वेदना होती है। सिर में भारीपन तथा हृदय में जकड़न आ जाती है। कंठ में किसी द्रव्य पदार्थ के लेप का अनुभव होता है। एक प्रकार का मद जैसा शरीर पर छाया रहता है तथा पीनस, वमन, अरुचि, रोमांच और घने स्निग्ध कफ की प्रवृत्ति होती है। युद्धादि अत्यंत साहसिक विभिन्न कर्मों को करने वाले लोगों द्वारा जब शक्ति से अधिक कर्म किया जाता है तो उसे भक्षस्थल में क्षत हो जाता है। पित्त से अनुमित होकर वायु बलवान हो जाती है।
उसके बाद उसके कारण रोगी को खांसी आने लगती है, जिसके द्वारा मुख से रक्त संसृत कफ अधिक निकलता है। प्राय यह कफ पीला, पिंगल, शुष्क, ग्रथित और अत्यंत दूषित होता है। इस रोग में रोगी रुग्ण कंठ से कफ रूपी मल को बाहर निकालता है। वायु दोष के कारण हृदय फटा सा प्रतीत होता है और शरीर में सुइयों के चुभने जैसे कष्ट की अनुभूति उसको होती है। जैसे कष्टकारी शूल के आघात से मर्मस्थल में पीड़ा होती है, रोगी के पर्व पर्व में दर्द होता है और ज्वर भी रहता है। उसकी खांस फूलती है, प्यास बढ़ जाती है, उसकी वाणी में स्वरभंग होने लगता है तथा शरीर में कंपन होने लगता है। रोगी इस रोग में कबूतर के समान कहरने लगता है। उसके पार्श्व भाग में शूल उठता है, दर्द होता है, पीड़ा होती है। कफादि विकारों के कारण उसको वमन होता है, उसकी शक्ति क्षीण होने लगती है और शरीर का वर्ण कांतिहीन हो जाता है। राजक्ष्मा रोग होने से रोगी का शरीर क्षीण होने लगता है, उसके पेशाब में रक्त आता है, कांस सांस फूलने से पीठ और कमर में पीड़ा होती है। जिनको शास्त्र में आयु कहा गया है, वह आयु रूपी धातुएं शरीर में प्रकुपित होकर दौड़ने लगती हैं। यक्ष्मा से पीड़ित रोगी घर को खांसी और खकार से भर देता है। वह खकार के समान दुर्गंध युक्त तथा हरे और लाल रंग का होता है। ऐसे रोगी को सोने में विशेष कष्ट होता है, अर्थात सुप्त अवस्था में भी वह रोगी को कष्ट होता है। यह रोगी हृदय को गिरते हुए के समान कष्ट को देता है। अचानक रोगी में उष्ण और शीतल भोजन एवं पेय पदार्थ ग्रहण करने की इच्छा होने लगती है। वह बहुत खाता है, उसका बल क्षीण होने लगता है, मुख पर स्निग्धता बनी रहती है, उसके नेत्र भी शोभा संपन्न रहते हैं। किंतु रोग के बलवान होने के बाद सभी विनाशकारी राजक्ष्मा के लक्षण रोगी के शरीर में प्रवेश कर जाते हैं, रोगी के शरीर में जन्म लेते हैं। एक सौ पचासवां अध्याय श्वास रोग निदान। धन्वंतरि जी महाराज ने कहा कि अब मैं श्वास रोग का निदान कह रहा हूँ। कास रोग के परिपक्व हो जाने पर उसी से शरीर में श्वास रोग की उत्पत्ति होती है। अथवा प्रारंभ काल में वात, पित्त तथा कफजन्य दोष के प्रकोपित होने से वह रोग उत्पन्न होता है। इस रोग का प्रादुर्भाव आमातिसार, वमन, विषपान और पांडु रोग एवं ज्वर से भी होता है। धूल ग्रहण, धूप तथा शीत वायु के सेवन करने से भी इस रोग का जन्म हो सकता है। मर्मस्थल में आघात पहुंचने से और बर्फीली जल का प्रयोग करने से भी शरीर में इस रोग का प्रकोप हो जाता है।
यह रोग क्षुद्र, तमक, छिन्न, महान तथा ऊर्ध्व नाम से पांच प्रकार का माना गया है। कफ के द्वारा सामान्य ढंग से शरीर में अवरोधित गति वाला सर्वव्यापी वायु प्राणवाही, जलवाही, अन्नवाही तथा रक्त पित्तादि जन्य स्रोतों को प्रकुपित करता हुआ जब हृदय में स्थित हो जाता है, तब वह आमाशय में श्वास को श्वास रोग को उत्पन्न करता है। इस रोग का पूर्व रूप इस प्रकार होता है। रोगी के हृदय और पार्श्व भाग में शूल उठता है। प्राणवायु शरीर में प्रतिलोम गति से प्रभावित होने लगती है। रोगी के मुख से पीड़ा के कारण बराबर आह आह की ध्वनि निकलती रहती है। फूटे हुए शंख को बजाने से जैसी ध्वनि प्रकट होती है, वैसी ही ध्वनि रोगी के शरीर को पीड़ा करके उत्पन्न होती है। प्रायः शरीर में इन लक्षणों का उद्भव अधिक भोजन करने से होता है। अधिक भोजन करने के दोष से प्रेरित वायु स्वयं मल के युक्त क्षुद्र श्वास को प्रेरित करती है। अर्थात अधिक भोजन करने से रोगी की सांस फूलने लगती है और उसे मल विसर्जन करने की इच्छा होती है। ऐसी स्थिति में कफ के अवरोध को पार करके वायु प्रतिलोम भाव से शिरोभाग में प्रवेश करता है, जिससे वह हृदय में पहुंचता है और वह आमाशय में जाकर श्वास रोग को बल देता है। वह वायु प्रकोप उस समय सिर, गला और हृदय भाग को अपने अधिकार में कर लेता है। पार्श्व भाग में पीड़ा उत्पन्न करता हुआ खांसी, गुरगुराहट, मूर्छा, अरुचि और पीनस तथा तृषा का उपद्रव शरीर में प्रकट करता है। प्राणी को संतप्त करने वाले सांस अत्यंत वेग से चलने लगती है। यद्यपि खांसी के द्वारा कंठ में आए हुए दूषित कफ को थूकने से तात्कालिक कुछ शांति रोगी को प्राप्त हो जाती है और वह कुछ क्षण के लिए सुख का अनुभव कर सकता है। श्वास के प्रकोप से रोगी को प्राणघात कष्ट होता है। श्वास के प्रकोप से अत्यंत कष्ट होने पर रोगी सो जाता है। यदि बैठ जाता है तब वह अपने को कुछ स्वस्थ अनुभव करता है। इस प्रकोपित रोग के कारण रोगी को कष्टाधिक्य के कारण आंखें ऊपर की ओर निकलती हुई प्रतीत होती हैं। मस्तक के पसीना निकलता है और रोगी अत्यंत कातर हो उठता है। बार बार श्वास आने से रोगी का मुख सूख जाता है, वह कांपता है और उष्ण आहार या पेय पदार्थ के सेवन की अभिलाषा करता है। मेघ गिरने पर, वर्षा होने पर, शीत गिरने पर एवं पूर्व हवा चलने पर तथा कफकारक आहार विकार करने पर श्वास का वेग बढ़ जाता है। यदि बलवान मनुष्य के शरीर में कफ नामक श्वास रोग होता है तो वह याप्य साध्य होता है। प्रथम दृष्टया तो ज्वर और मूर्छा से युक्त होने पर रोगी के इस तरह श्वास का उपशमन शीतल द्रव्य पदार्थों से ही करना चाहिए। ऐसे रोग के उपभेद में रोगी खांसी और श्वास के प्रकोप से ग्रस्त शरीर के निर्बल हो जाता है तथा मर्मस्थल की पीड़ा से युक्त दुखी रहता है। उसे अधिक पसीना आता है, मूर्छा होती है, पीड़ा से वह कराहता रहता है।
उसके मूत्राशय में जलन एवं पेशाब का रुक रुक कर आना होता है। विभ्रम प्रकोप होता है। रोगी की दृष्टि अधोगति रहती है। अधिक कष्ट तथा ताप के कारण आंखें अपने स्थान से निकलने से प्रतीत होती हैं। उनके चिकनापन तथा लालिमा आ जाती है। मुख सूख जाता है। कष्ट के कारण रोगी प्रलाप करता है। शरीर का तेज नष्ट होकर चेतना भी नष्ट हो जाती है तथा वह मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। महाश्वास का रोग प्रभेद होने पर रोगी अपने शारीरिक, मानसिक तथा वाचिक महत्व से रहित हो उठता है। वह तीन व्यक्ति के समान प्रतीत होता है। श्वास में पीड़ा के कारण आवाज तथा गले में घड़घड़ाहट होती है। वह मतवाले सांड के समान रात दिन धूलि धूस रहित होकर हुंकार के साथ श्वास छोड़ता है तथा ज्ञान विज्ञान से रहित हो जाता है। विवेक शक्ति क्षीण हो जाती है। उसके नेत्र और मुख पर भ्रांति का स्थिति बन जाती है। नेत्रों से वह किसी वस्तु को सत्य रूप में जान नहीं पाता। उसकी जिह्वा में खाए गए द्रव्य पदार्थों के स्वाद को बताने की शक्ति नहीं रहती। उसके नेत्रों में झपकी चढ़ी रहती है। मूत्र के साथ रोगी का तेज भी निकलता है। उसकी वाणी मुख से फूटी फूटी निकलती है। रोगी का कंठ सूख जाता है। उसकी बारंबार सांस फूलती है। उसके कान, गला और सिर में अत्यंत पीड़ा होती है। जिस रोगी की लंबी लंबी ऊर्ध्व गति वाली सांस निकलती है, वह अपने श्वास को नीचे की ओर ले जाने में समर्थ नहीं हो पाता। इस महापार श्वास में रोगी रोग के मुख और कान कफ से भरे रहते हैं। शरीर का प्रकोपित वायु उसे बहुत ही कष्ट देता है। अब मैं ऊर्ध्व श्वास के भेद की समीक्षा कर रहा हूँ। इस रोग में रोगी चारों ओर अपनी दृष्टि को फैलाता हुआ भ्रांति प्राप्त करता है। मर्म छेदन की सी वेदना उसको होती है और वाणी रुक जाती है। इन तीनों प्रकार के श्वासों के लक्षण जब तक प्रकट नहीं होते हैं तभी तक साध्य होते हैं, परंतु लक्षण प्रकट हो जाने पर यह रोग असाध्य हो जाता है और निश्चित ही मृत्यु का कारण बन जाता है। एक सौ इक्यावनवां अध्याय हिक्का रोग निदान। धन्वंतरि महाराज कहते हैं, हे सुश्रुत, अब मैं हिक्का रोग के निदान को कहूँगा, आप उसे सुन लो। श्वास रोग के जो जो निदान पूर्व संख्या, प्रकृति और आश्रय स्थान कहे गए हैं, वह ही हिक्का रोग के भी होते हैं। यह हिक्का पांच प्रकार की होती हैं: भक्तोद्भवा, क्षुद्रा, यमला, महती और गंभीरा। रुक्ष, तीक्ष्ण, खर तथा असात्म्य अन्न अथवा पेय पदार्थ के सेवन से प्रकोपित वायु हिक्का रोग को पैदा करती है।
इस हिक्का रोग में रोगी श्वास लेता हुआ क्षुधानुगामी मंद मंद शब्दों को करता है। अन्न तथा पेय पदार्थ के अयुक्तिपूर्वक सेवन करने से जो हिक्का रोगी को आती है उसे अन्नजा हिक्का कहते हैं। यही हिचकी साथ में अन्न पान से शांत हो जाती है। अधिक परिश्रम करने से शरीर में प्रकोपित हुआ पवन क्षुद्रा हिक्का को जन्म देता है। वह ग्रीवा मूल से निकलकर मंद मंद गति से कंठ के बाहर आता है। यह रोग अधिक परिश्रम करने से बढ़ जाता है, किंतु यथोचित मात्रा में भोजन कर लेने पर कुछ शांत हो जाता है। जो हिचकी अधिक समय से एक या दो बार वेग पूर्वक आती है, परिमाणतः वह धीरे धीरे बढ़ती जाती है। अपने वेग से जो रोगी के सिर और ग्रीवा भाग को प्रकंपित कर देती है उसको यमला हिक्का के नाम से स्वीकार करना चाहिए। इसमें रोगी प्रलाप करता है तथा उसको वमन होता है और उसे अतिसार हो जाता है। कमजोरी से उसके नेत्र बैठ जाते हैं और जमाई आती है। ऐसी अवस्था वाली हिक्का को वेगवती प्रमाण देने वाली यमला हिक्का कहा जाता है। जिस हिक्का रोग के वेग से रोगी की भौं और कनपट्टियों में कष्ट होने लगता है, कान तथा नेत्र बंद हो जाते हैं, कानों से सुनाई नहीं देता और आंखों से दिखाई नहीं देता। रोगी के शरीर, वाणी और स्मरण की शक्ति शिथिल कर पड़ जाती है। जो हिक्का अंत में उसे संज्ञा शून्य कर देती है तथा अन्य इंद्रियों को दुखित करती हुई वह उसके मर्मस्थल में पीड़ा पहुंचाती है तथा रोगी को पीठ भाग से झुका देती है। गंभीरा नाम की हिक्का पक्वाशय, मलाशय अथवा नाभि भाग से अपने पूर्व स्वभाव के अनुसार शरीर में प्रकट होती है तो उस रोगी को जवाई लेने के लिए विवश कर देती है। उसके हाथ पैर आदि सभी अंग फैलने लगते हैं। उस हिक्का के कुप्रभाव से रोगी का संपूर्ण शरीर शिथिल पड़ जाता है। उसमें गंभीर शब्द होता है, इसलिए इसका नाम गंभीरा हिक्का है। प्रारंभ में बताई गई भक्तोद्भवा तथा क्षुद्रा नामक जो दो हिक्का हैं वे साध्य होती हैं। उन दोनों को छोड़कर शेष अन्य जो यमलादि तीन हिक्काएं हैं वे असाध्य होती हैं। किंतु चिरकाल हिचकी, वृद्ध मनुष्य की हिचकी, अतिस्त्री सेवी की हिचकी, व्याधि द्वारा क्षीण देह वाले की हिचकी, अन्न के अभाव से कृश मनुष्य की हिचकी, ये सब असाध्य होती हैं। सभी रोग शरीर में प्राणियों का विनाश करने के लिए ही आते हैं, किंतु वे वैसे ही शीघ्रता नहीं करते हैं जैसे शीघ्रता इस हिक्का के यमलादिक भेद करते हैं। हिक्का और श्वास ये दोनों रोग जैसे हैं वैसे अन्य कोई रोग नहीं, अथवा रोगी को चाहे कि समय पर इनका उपचार कर ले।
योग्य वैद्य के द्वारा निर्मित औषधियों का सेवन करके अपने इस रोग को समूल नष्ट करने का प्रयास करें। ये दोनों रोग जैसे हैं वैसे अन्य कोई रोग नहीं। वह दोनों तो मृत्युकाल स्वरूप प्राणी के शरीर में अपना डेरा डाल लेते हैं, अर्थात मृत्यु तुल्य कष्ट अथवा मृत्यु को ही वह देते हैं। इसलिए इन रोगों का समय से पहले ही उपचार कर लेना चाहिए। एक सौ बावनवां अध्याय, राजयक्ष्मा का निदान। धन्वंतरि महाराज ने कहा, हे सुश्रुत, अब मैं हिक्का रोग के पश्चात यक्ष्मा रोग के निदान को भली भांति कह रहा हूँ। राजयक्ष्मा रोग से पूर्व प्राणी के शरीर में अनेक रोग रहते हैं और बाद में अनेक रोग हो जाते हैं। इस रोग को राजयक्ष्मा, क्षय, शोष तथा रोगराज भी कहा जाता है। प्राचीन काल में नक्षत्र और द्विजों के राजा चंद्रमा को यह रोग हुआ था। एक तो यह रोगों का राजा है और दूसरे में इसका नाम यक्ष्मा है, इसलिए इसे यक्ष्मा राज कहा जाता है। यह देह और औषधि दोनों का क्षय कर देता है तथा शरीर और औषधि का विनाश करने वाले रोग के रूप में यह उत्पन्न होता है, अर्थात जैसी कैसी औषधियां इस पर असर नहीं करती, इसलिए इसका नाम क्षय नाम दिया गया। यह रसादि धातुओं का शोषण करने के कारण शोष नाम से भी जाना जाता है, उनका शोषण करता है। राजा के समान रोगों का ये राजा है, जिसके कारण रोगराज के नाम से इसे अभिहित किया गया है। साहस के कार्य, मल मूत्रादि के वेग का बलात् अवरोध, सुक्रोज, शारीरिक स्निग्धता, विनाश तथा संयमित आहार व्यवहार का परित्याग, ये चार इस यक्ष्मा रोग की उत्पत्ति के कारण हैं। शरीर में इन्हीं कारणों से कुपित हुआ वायु पित्त एवं कफ को व्यर्थ में ही कुपित कर देता है। तदनंतर वह शरीर के संध स्थानों में प्रवेश करके उनकी शिराओं को पीड़ित करता हुआ रक्त, अन्न, रसवाही आदि सभी स्रोतों के मुखों को बंद करता है अथवा उसी प्रकार उन सभी को छोड़कर हृदय भाग में जा पहुंचता है और उसको मध्य, ऊपर, नीचे तथा तिरछे रूप में व्यवस्थित करता है। इस रोग के उत्पन्न होने से पूर्व रोगी को प्रतिशय, ज्वर, लार प्रवाह, मुख माधुर्य, अग्निमंदता तथा शारीरिक शिथिलता का दोष होता है। अन्न और पेय पदार्थ के प्रति अनिच्छा तथा पवित्रता में अपवित्रता की प्रतीति रोगी को होती है। प्रायः उसको भोज्य एवं पेय पदार्थों में मक्खी, तृण और बाल गिरने का भान होता है।
रोगी का हृदय कफादि से संश्लिष्ट हो जाता है, उसको वमन होता है। आहार विहार के प्रति उसकी रुचि नहीं रह जाती। भोजन करने पर भी वह अपने को शक्तिहीन समझता है। उसके हाथ, पैर, जंगा, भक्षस्थल, मुख, नेत्र तथा कुक्ष भाग सूख जाते हैं। रक्त की कमी के कारण उसका रंग श्वेत हो जाता है। उसकी भुजाओं में विशेष प्रकार की पीड़ा होती है। उसकी जिह्वा में ज्वरादि के कारण उत्पन्न हुए छलों से कष्ट रहता है। उसको शरीर के प्रति स्वयं घृणा होती है। उसमें स्त्री संसर्ग, मद्य और मांस के प्रति प्रेम तथा घृणा दोनों होने लगती हैं। उसके सिर में चक्कर आता है। इस रोग के होने पर रोगी के नाखून, केश तथा अस्थि अपेक्षाकृत पहले से अधिक बढ़ते हैं। वह स्वप्न में अपने पराजय देखता है। पतंग, कृकल, शाही, बंदर, कुत्ता तथा पक्षियों से भरा भयार्त होकर अपने को पराजित या गिरता हुआ स्वप्न में देखता है। स्वप्न में अपने शरीर के बाल तथा अस्थि भाग को भस्म होते हुए देखकर वह भयभीत होता है। वह स्वप्न में ही वृक्ष पर चढ़ता है। उसे स्वप्न में निर्जन ग्राम और देश का दर्शन होता है। जल रहित भूभाग को देखने के कारण उस उसे स्वप्न में भय लगता है। उसको आकाश से प्रकाश पुंज तथा दावाग्नि से जलते हुए वृक्ष दिखाई पड़ते हैं, जिससे उस रोगी का मन भय से व्याकुल हो उठता है। ये सब लक्षण रोग प्रभाव के कारण ही होते हैं, अतः उसे पूर्व रूप कहते हैं। इस राजक्ष्मा के कोष्ठगत होने पर रोगी को पीनस, श्वास, कास, स्वरभंग, सिर पीड़ा, अरुचि, ऊर्ध्वनि श्वास, शारीरिक शुष्कता, वदजन्य कष्ट तथा वमन होता है। जिसके पार्श्व भाग तथा संधिस्थान में पीड़ा होती है। इसका शरीर ज्वर से संतप्त रहता है। इस प्रकार इस राजक्ष्मा के उक्त ग्यारह लक्षण रोगी के शरीर में पाए जाते हैं। उसके उपद्रव से रोगी के कंठ में ऐसी पीड़ा होती है जैसे श्वास मार्ग में विकृत एवं हृदय वेदना होने पर होती है। उसे जमाई आती है। प्रत्येक अंग में दर्द होता है। मुख से बार-बार थूक निकलता है। मंदाग्नि हो जाती है तथा मुख से दुर्गंध आने लगती है। इस राजक्ष्मा के रोग में वायु प्रकोप के कारण रोगी के शिरोभाग तथा दोनों पार्श्वों में शूल उठता है, जिसके कारण असह्य पीड़ा होती है। दर्द से रोगी का अंग-अंग टूटता रहता है। कंठावरोध एवं स्वरभंग हो जाता है। पित्त दोष होने से रोगी को स्कंद प्रदेश तथा हाथ पैर में दर्द होता है। अतिसार, रक्त संसृत वपन, दुर्गंध, ज्वर और एक प्रकार का मद रहता है। कफजन्य दोष के कारण रोगी को अरुचि, वमन, खांसी आदि शरीर का भारीपन, लार बाहुल्य, पीनस, श्वास, स्वरभेद और अग्नि मांद्य का प्रकोप होता है। इसे अग्नि मांद्यता एवं शरीर में शोथ को उत्पन्न करने वाले प्रदूषित कफजन्य दोष से रोगी के रक्तवाही आदि स्रोतों के मुखों का अवरोध तथा धातुओं के क्षीण हो जाने पर हृदय में दाह और अन्य बहुत सारे उपद्रव होने लगते हैं।
शरीर के अंदर पक्वाशय भाग से उक्त दोनों दोषों के कारण प्रायः अन्न आम्लिक रस से पकता है, जिसके कारण वह सिद्ध नहीं होता और न तो शारीरिक पुष्टता में ही सहयोग करता है। रोगी में इन लक्षणों के कम होने पर अत्यंत क्षीणता आ जाती है। इस रोग में छह प्रकार का क्षय होता है। अतः उन सभी प्रकारों के क्षय होने पर रोगी के शरीर में होने वाले उपद्रवों को यथोपचार रोक कर यथासंभव उनका उपाय कर लेना चाहिए। रोग को समूल दूर करने का प्रयास करना चाहिए, अन्यथा इस रोग से प्राणी की मृत्यु निश्चित है। उक्त रोगी के दोष पृथक पृथक या समूहवत शरीर पर प्रकट होते हैं। रोगी के मेद का क्षय हो जाता है, जिसके कारण उसके स्वरों में भेद, क्षीणता, रुक्षता और चंचलता आ जाती है। वात प्रकोप होने से रोगी का कंठ सफेद रंग का हो जाता है। उसके शरीर की स्निग्धता तथा उष्णता समाप्त हो जाती है। पित्त दोष के कारण रोगी के तालु और कंठ में दाह होता है और निरंतर वह सूखता जाता है। रोगी का मुंह और कंठ कफ से संलिप्त रहता है। उसके गले से घुरघुराती हुई ध्वनि निकलती है। उस काल में रोगी स्वयं में सभी विरुद्ध आचरणों से प्रभावित हो उठता है, अतः वह उसकी ओर उन्मुख हो जाता है, जिससे अन्य सभी लक्षणों की उत्पत्ति हो जाती है। इससे रोगी मृत्यु को ही प्राप्त होता है। वैसी स्थिति में रोगी को सब ओर धुएं के समान ही दिखाई देते हैं और सभी कफजन्य लक्षण उसमें प्रकट हो उठते हैं। नैमिषारण्य में श्री सूत जी महाराज शौनकादि अट्ठासी हजार ऋषियों के लिए यह धन्वंतरि जी के द्वारा कहा गया रोग निदान का लक्षण यह रोग निदान के उपाय बताते हुए कहते हैं, ऋषियों, व्याधि का शरीर में प्रवेश होने से पूर्व ही रोगी को चाहे कि अनुभवी वैद्य का सहारा लेकर के अथवा उपयुक्त वैद्य का सहारा लेकर के औषधियों के माध्यम से वह इन रोगों का निदान कर ले। जब रोग शरीर में अपना पूरा अधिकार जमा लेते हैं अथवा पूर्ण रूप से परिपक्व हो जाएं, तब उनका उपचार करने का वह प्रयत्न करता है तो वह सर्वथा निरर्थक ही होगा। उस उपचार को करने से उसे कोई विशेष फायदा नहीं होगा। इसलिए समय से पूर्व ही, समय से पहले ही, रोगों का बल बढ़ने से पहले ही उनका निदान कर लेना चाहिए, उनका उपचार कर लेना चाहिए। हे ऋषियों, धन्वंतरि महाराज कहते हैं कि हे सुश्रुत, इस क्षय रोग से बचना बड़ा ही कष्ट साध्य है। प्रारब्धवशात पाप कर्मों के वशात यदि ये रोग शरीर में आ गया तो इसका उपचार करना बहुत असाध्य है। परमात्मा की कृपा ही इसका उपचार है। यदि सभी लक्षणों से युक्त होकर यह प्राणी पर आक्रमण करता है तो रोगी की जीवन रक्षा असंभव है अथवा ईश्वर ही उसके जीवन की रक्षा कर सकता है। अतः अल्प लक्षणों के दिखाई देते ही इस रोग को शरीर से दूर करने हेतु विधिवत चिकित्सा करनी चाहिए, विधिवत औषधियों का सेवन करना चाहिए। अनुभवी वैद्य का सहारा लेकर के, अनुभवी वैद्य के परामर्श से रोगी को औषधियों का सेवन करना चाहिए, संयमित आहार विहार करना चाहिए और परमात्मा की शरणागत को स्वीकार कर लेना चाहिए। प्रभु शरण में जाकर के ही रोगों का निदान होता है। हमारे प्रारब्ध वशात यदि शरीर में कोई ऐसा रोग प्रवेश कर जाता है जिसको औषधियां ठीक नहीं कर पाती हैं, वैद्य उपचार उनको ठीक नहीं कर पाते हैं, लेकिन यदि भगवान की शरण में चला जाए, भगवान का नाम जाप किया जाए, तो परमात्मा की कृपा से ऐसे जो एक दुर्लभ कष्ट को देने वाले जो रोग हैं, बीमारियां हैं, उनका शमन हो सकता है, उनका शमन हो जाता है।